हेलो बच्चों बच्चों जैसा कि मैंने आपको बोला था क्वेश्चन नंबर सिक्स को मैं आसान वे में आपको इजी वे में करवाऊंगा। हालांकि जो आपने किया है वो भी ठीक है, लेकिन उसके अलावा आपको इजी वे भी आना चाहिए। तो बच्चे आओ इसको एक आसान तरीके से करते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स को दोबारा से, ताकि आप और भी फास्ट उसको कर पाओ। तो बच्चे क्वेश्चन नंबर सिक्स का जो ए पार्ट है वो क्या है, three multiply by five and one by five. हमें क्वेश्चन में बोला है इसे मल्टीप्लाई करो, फिर सिंपलेस्ट फॉर्म में करो, काट पीट कर यदि कटता है तो उसके बाद उसको मिक्स फ्रैक्शन में कन्वर्ट करो। तो बच्चे इतना सब करने के बजाय हम क्या करेंगे, देखो ये थ्री है ना, आप ऐसा करो थ्री के मल्टीप्लाई, देखो जो आपने सीखा है पहले वो क्या था, आप पहले हम ऐसे करते थे जो मैंने आपको सिखाया था पिछली बार कि three multiply by five five जा twenty five, twenty five plus one twenty six divide by five, इसको ओपन कर लो पहले, ठीक है। अब सुनो ट्वेंटी सिक्स थ्री जा seventy eight, seventy eight divide by five. अब सुनो, अब बच्चे सेवेंटी एट को फाइव से डिवाइड करोगे, आप खुद से चेक करोगे तो मिक्स फ्रैक्शन में ये बनेगा fifteen and three by five. तो देखने में लग रहा है कि काफ़ी आसान है, लेकिन बच्चे इसमें टाइम लगता है। इसको मैं और भी आसान तरीके से बता रहा हूँ। आप ऐसा करो, आप अब देखो लिखा हुआ है और, और का मीनिंग किसी और तरीके से, इसी तरीके से आप फेयर नोटबुक में कर सकते हो, कोई भी गुण, कोई वो नहीं है, गलत नहीं कहलाएगा। चाहे आप ये तरीका अपनाओ चाहे ये तरीका अपनाओ, दोनों सही है, पर ये बेस्ट है, नीचे वाला आसान भी है। आप क्या करो बच्चे, थ्री के मल्टीप्लाई फाइव के साथ डायरेक्ट कर दो, ठीक है, ऐसे थ्री इंटू फाइव, प्लस है ना बीच में, सॉरी प्लस नहीं है, मतलब प्लस होता है तो प्लस लिखोगे, क्या लिखोगे, plus, plus three multiply one by five, three की मल्टीप्लाई अब वन बाई फाइव के साथ। देखो मैं तुमको एक बात बता रहा हूँ, मैं लिखूँ फाइव, कोई भी नंबर मान लो, मैं लिखूँ one and two by three, इसका मीनिंग क्या होता है, इसका मीनिंग ये भी हो सकता है one plus two by three, एक ही बात है। तो ये प्लस होता है, इसलिए मैंने प्लस लिखा है बीच में। तो हमने क्या किया, अब इसको कर दो मल्टीप्लाई, थ्री फाइव जा फिफ्टीन प्लस थ्री वन जा थ्री, थ्री बाई फाइव। अब सुनो, अब इसको देखो आप क्या करो, चेक करो, कि जो हमारा थ्री बाई फाइव आया है इसमें डिनोमिनेटर छोटा है या बड़ा है। यदि बड़ा है फिर तो आप डायरेक्ट कर दो, आप बच्चे डायरेक्ट कर दो fifteen and three by five, fifteen and three by five. लेकिन जब डिनोमिनेटर छोटा होता है तो पहले इसको मिक्स फ्रैक्शन में करेंगे तब जाके इसको हम ऐड करेंगे फिफ्टीन के साथ। खैर इसमें डिनोमिनेटर बड़ा है तो कोई दिक्कत नहीं, इसको आप डायरेक्ट मिला दो दोनों को, दोनों को आप मिक्स कर दो तो fifteen and three by five हो गया। अब आ जाओ बी पे। बी पे मैंने बच्चे बी क्वेश्चन में मैंने ये तरीका ना अपना के डायरेक्ट आसान वाला तरीका अपना दिया। फाइव की मल्टीप्लाई पहले सिक्स के साथ क्या आएगा, तीस आएगा, फाइव सिक्स जा थर्टी। फिर फाइव की मल्टीप्लाई थ्री बाई फोर के साथ तो क्या होगा, फाइव थ्री जा फिफ्टीन, फाइव थ्री जा, रुको रुको सॉरी, हाँ बच्चे देखो फाइव सिक्स जा थर्टी, फाइव थ्री जा फिफ्टीन, फिफ्टीन बाई फोर। लेकिन बच्चे इसको अब आप डायरेक्ट ऐसे मत लिखना, ये गलत हो जाएगा। क्यों गलत होगा? क्योंकि फोर क्या है, छोटा है, इसको पहले मिक्स फ्रैक्शन में कन्वर्ट करना पड़ेगा। किसको, फिफ्टीन बाई फोर को। तो थर्टी प्लस थर्टी को ऐसे ही रहने दो और फिफ्टीन बाई फोर को मिक्स फ्रैक्शन में कन्वर्ट करो, ये आपको आता ही है। तो ये हो गया बच्चे three and three by four. कैसे किया, फोर थ्री जा ट्वेल्व, आप फिफ्टीन को फोर से डिवाइड करोगे तो यही बनेगा मिक्स फ्रैक्शन, आप खुद से चेक करो। तो बच्चे क्या हुआ, थर्टी प्लस थ्री क्या होगा, थर्टी थ्री होगा। थर्टी थ्री क्या बच गया, थ्री बाई फोर। तो थ्री बाई फोर मैंने यहाँ पे लिख दिया। ये आपका बिल्कुल मिक्स फ्रैक्शन में कन्वर्ट हो चुका है, बिल्कुल सही है, बिल्कुल एक्यूरेट है, कोई दिक्कत नहीं। ठीक है बच्चे, ऐसे ही आप बच्चे एफ पार्ट को खुद से समझेंगे और खुद से करेंगे। बाकी बचे हुए पार्ट इसका सी डी ई मैं, मैंने नहीं करवाया है, आपको खुद से करना है। आप आ जाओ बच्चे क्वेश्चन नंबर सेवन पे। क्वेश्चन नंबर सेवन का देखो फर्स्ट पार्ट, ए का फर्स्ट पार्ट, ए पार्ट और बी पार्ट दो क्वेश्चन है और ए में भी दो दो पार्ट है, तो मैंने बस दो पार्ट करवा के छोड़ दिया, बाकी आप खुद से करेंगे। ए का फर्स्ट पार्ट देखो क्या है, one by two of two and three by four. क्या करो, पहले वन बाई टू लिखो, ऑफ का मीनिंग मल्टीप्लाई होता है, फिर क्या लिखो two and three by four. अब सुनो वही सेम तरीका, वन बाई टू के मल्टीप्लाई एक बार टू के साथ और एक बार थ्री बाई फोर के साथ, तो वही किया मैंने। देखो टू से टू गया, क्या बचा वन, और वन थ्री जा three, three by four to जा eight, one plus three by eight. अब इसको आप डायरेक्ट मिला दो, जो कब मिलाओगे, पहले चेक करोगे, पहले आप इसको चेक करोगे कि नीचे डिनोमिनेटर बड़ा है ना, हाँ बिल्कुल बड़ा है, थ्री से बड़ा है, इसको आप डायरेक्ट मिला दो तो one and three by eight आ चुका। ऐसे बच्चे आप करो सेकंड पार्ट में क्या है, one by two of four and two by nine, तो वन बाई टू के मल्टीप्लाई एक बार फोर के साथ, ठीक है, सॉरी ठीक है, प्लस एक बार टू बाई नाइन के साथ, ठीक है, टू को फोर से काट दो, टू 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 जा फोर, क्या हुआ बच्चे टू हो गया, टू से टू गया, one by nine, one by nine बच गया, इन दोनों को मिक्स कर दो, क्या हुआ twelve and one by nine. देखो बच्चे मैं इस बात को एक्सेप्ट करता हूँ कि मैंने बहुत ही फास्टली करवाया है, आई होप आप लोगों को फिर भी समझ में आ गया होगा। प्लीज़ नहीं आए तो मुझको कहना, मैं बहुत ही धीरे धीरे इसको शांति से और भी अच्छे से समझाऊंगा। मैं इसलिए फास्ट करवाया क्योंकि ये सब मिक्स फ्रैक्शन प्लस माइनस ये सब आप छोटी क्लास से करते आ रहे हो, यदि अब भी नहीं कर पा रहे हो तो बहुत दुख की बात है। खैर मैंने बच्चे फिर से कहा है, ये सोच के मत आ, शर्माना कि सर ने तो पहले ही कह दिया कि आपको आना चाहिए। बिल्कुल मैं कह रहा हूँ आना चाहिए, लेकिन ना आए इसमें कोई बहुत पाप, पाप नहीं है, कोई बहुत बड़ा गुनाह नहीं है। नहीं आएगा तो मुझसे पूछोगे, इसमें डरने की बात नहीं है, आपको पूछना चाहिए, नहीं आएगा तो चाहे वो छोटी ही बात हो। बच्चे आ जाओ सेकेंड पार्ट पे, सेकेंड पार्ट आप खुद से करोगे। अच्छा ये मैंने करवा दिया, हाँ ये मैंने करवा दिया। अब आप आ जाओ डायरेक्ट क्वेश्चन नंबर एट पे। क्वेश्चन नंबर एट में बच्चे दो पार्ट है, मैंने दोनों पार्ट करवाया हुआ है क्योंकि ये स्टेटमेंट वाला क्वेश्चन है। एक्चुअली क्वेश्चन नंबर एट में कहा क्या है पहले वो देखते हैं। क्वेश्चन नंबर एट में बोला हुआ है विद्या और प्रताप दो बच्चे हैं, दोनों भाई बहन हैं, वो किसी पिकनिक पे जाते हैं, उनकी मम्मी, उनकी मम्मी उनको पानी देती है, पानी का बोतल देती है। जो पानी का बोतल है उसमें टोटल क्वांटिटी फाइव लीटर है। कितना पानी है? पाँच लीटर पानी है। कह रहा है कि विद्या उन पाँच लीटर में से उस पाँच लीटर का दो बटा पाँच हिस्सा, दो बटा पाँच हिस्सा, पूरे वाटर का दो बटा पाँच हिस्सा पीती है। कौन? विद्या कंज्यूम करती है, पीती है। तो पूछ रहा है कि प्र, हाँ उसके बाद बोला है, उसके बाद बोल रहा है कि प्रताप ने बचा हुआ पानी पी लिया, जो बच गया वो प्रताप पी लिया। तो हमसे फर्स्ट पार्ट में पूछा हुआ है how much, how much water did Vidya drink, तो विद्या कितना पानी पीती है। दूसरा पूछा हुआ है what fraction of the total quantity of water did Pratap drink, और प्रताप कितना टोटल पानी का फ्रैक्शन पीता है, उसको फ्रैक्शन में बताना है। हमें ये नहीं बताना कि प्रताप ने कितना पानी पिया, हमें ये बताना है कि प्रताप ने दो पा, जो पानी पिया वो पूरे पानी का क्या फ्रैक्शन है, यानी फ्रैक्शन में हमें कन्वर्ट करके बताना है। ठीक है, आओ पहले देखते हैं क्वेश्चन को फर्स्ट पार्ट करते हैं कि विद्या ने कितना पानी पिया। तो देखो बच्चे यहाँ पे देखो टोटल पानी कितना है, फाइव लीटर है। विद्या कितना पानी पीती है, टू बाई फाइव, जो क्वेश्चन में लिखा हुआ है two by five of water, of total water, तो two by five of, of total water, total water कितना है, फाइव है। और ऑफ का मीनिंग क्या होता है, ऑफ का मीनिंग होता है मल्टीप्लाई, तो टू बाई फाइव ऑफ की जगह पे मल्टीप्लाई, टोटल वाटर कितना है फाइव, फाइव से फाइव कट गया, फाइव से फाइव कट गया, क्या बचा टू, यानी विद्या ने दो लीटर पानी पिया। तो आप लिखोगे Vidya drink two litre water. तो फर्स्ट पार्ट कंप्लीट हो चुका। सेकेंड पार्ट में क्या पूछा हुआ है कि प्रताप ने टोटल पानी का कितना हिस्सा पिया। तो पहले तो आपको ये निकालना होगा कि प्रताप ने कितना पानी पिया। तो बच्चे मेरी बात सुनो, पाँच लीटर में से दो लीटर पानी तो विद्या पी गई, तो कितना लीटर पानी प्रताप पिएगा? तो बच्चे प्रताप पिएगा पाँच में से दो गया तीन लीटर, तो तीन लीटर पानी प्रताप पिएगा। लेकिन हमसे ये नहीं पूछा हुआ कितना पानी पिएगा, हमसे पूछा कितना पूरे पानी का कितना हिस्सा पिएगा, यानी फ्रैक्शन में पूछा हुआ है। तो मैंने आपको पहले बोला है जब भी फ्रैक्शन लिखते हैं डिनोमिनेटर में लिखते हैं टोटल, क्या लिखते हैं नीचे लिखते हैं टोटल और ऊपर लिखते हैं जिसकी बात हो रही है। तो टोटल बच्चे आओ यहीं पे मैं आपको समझाता हूँ। बताओ टोटल पानी कितना है, फाइव है, फाइव लीटर। और प्रताप ने कितना पानी पिया है, तीन लीटर, तो तीन बटा पाँच आंसर होगा तीन बटा पाँच।